जय श्री कृष्णा मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है UCHIT UPAY चैनल में। कैसे हो आप? आशा करता हूँ बेहतर होंगे। और आज मैं आपके लिए लाया हूँ चॉकलेट द्वारा वशीकरण। आज मैं आपको बताऊंगा कि चॉकलेट द्वारा वशीकरण कैसे कर सकते हो। उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप आपका कोई प्रेमी है या प्रेमिका है, वो आपसे नाराज़ है तो आप उसको कैसे अपने वश में कर सकते हो। बहुत से मेरे मित्र हैं जो अपनी प्रेमिका प्रेमी को लेके बहुत ही परेशान हैं कि उनके बीच में लड़ाई झगड़ा हो गया है या किसी भी वजह से उनके बीच में दूरियां आ गई हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने बहुत सी वीडियो देखी होंगी और उपाय करे भी होंगे, लेकिन आपको उनमें असफलता मिली होगी। क्योंकि मैं आपको बता दूं, देखिए वशीकरण जो है वो आसान क्रिया नहीं है कि आप किसी का भी वशीकरण एक दिन में किया जाए। एक दिन में करने के लिए आपको कोई शुभ दिन जैसे कि होली, दिवाली, दशहरा इत्यादि बहुत से ऐसे खास दिन हैं जिन पे आपको मंत्र सिद्ध करना होता है। जब भी आपका मंत्र सिद्ध हो गए, जब भी आपको किसी का वशीकरण करना है तो आपको उस दिन आपको वशीकरण कर सकते हो। और बाकी जो दिन हैं इनमें आपको थोड़ी बहुत मेहनत करनी होती है। जैसे कि मैंने आपको काफ़ी वीडियो में बताया है कि आप किस तरह से किसी का भी वशीकरण कैसे कर सकते हो। अगर आप तंत्र मंत्र द्वारा अपना जीवन सुखी बनाना चाहते हो या फिर किसी भी तरह की अगर आपको कोई समस्या है तो तंत्र मंत्र का अगर आपको सहारा लेना है तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ सबसे पहले आप तंत्र मंत्र को समझिए, किस तरह से ये प्रयोग किया जाता है और किस तरह से इसका सहारा लिया जाए। अगर आपकी कोई समस्या है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, जिसके द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि आपके लिए UCHIT UPAY जो है वो कौन सा बेहतर रहेगा आपके लिए। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई भी उपाय करने से पहले आप बिल्कुल पहले सलाह ले लीजिए, तभी आप उपाय करिएगा। ऐसा नहीं है कि हर उपाय आपके लिए है, बहुत से उपाय मैंने दिए हुए हैं जिनकी समस्या अलग है और उनके उपाय भी बिल्कुल अलग हैं। अगर आप कोई उपाय करते हैं तो उसके बारे में बिल्कुल अच्छी तरह जानकारी ले लीजिएगा, तभी आप उपाय करिए। मेरा प्रयास यही रहता है कि आपका समय और पैसा दोनों बचे। बहुत से मेरे ऐसे मित्र हैं जो इधर-उधर भटकते हैं, काफ़ी लोग प्रयास करते हैं समस्या का समाधान करने की, उनकी समस्या का समाधान तो होता नहीं है बल्कि समस्या और उनकी बढ़ जाती है। क्योंकि देखिए, तंत्र मंत्र जो है ये भलाई के लिए बनाया गया है। अगर आप इसका गलत इस्तेमाल करते हो या गलत तरीके से करते हो, बिना जानकारी के अगर आप करते हो तो इसमें आपको उल्टा भी असर कर जाता है। तो देखिए, मेरा प्रयास तो यही रहता है कि आपका समय और पैसा दोनों बचे।
तंत्र मंत्र की जितनी जानकारी मैं आपको दूंगा, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको कोई नहीं देगा। जितनी भी मैंने अपनी वीडियो बनाई है सब में ज़्यादातर वैसे जानकारी मैंने दे दी है। अगर आपको फिर भी मुझसे संपर्क करना है या किसी भी समाधान के बारे में पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। जितना मेरा प्रयास रहेगा मैं तंत्र मंत्र की उतनी जानकारी आपके लिए लाता रहूँगा। बस आपको करना इतना है कि वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए जो अपनी समस्या का समाधान ढूंढ रहे हैं, और किसी भी तरह की किसी को अगर कोई समस्या है तो मुझसे पूछ सकें या फिर मेरी वीडियो दोबारा वो समाधान कर सके। क्योंकि अगर आप सोचते हो कि समाधान करना आसान है तो आप देखिए भूल जाइए बिल्कुल भी कि तंत्र मंत्र द्वारा कोई भी समस्या का समाधान आसान नहीं होता। तंत्र मंत्र द्वारा जितना भी आसान उपाय हो सका मैं आपके लिए लाता रहूँगा ऐसे ही। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट मैं यही करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुँचाइए ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और उनको सही ज्ञान प्राप्त हो। और आगे मैं आपके लिए लाऊंगा जीवन में जीने के लिए कुछ ऐसे तरीके, कुछ ऐसी बातें बताऊंगा मैं आपको जो आपके जीवन को इतना आगे ले जाएगी जिसकी कल्पना आप खुद भी नहीं कर सकते, कि आप जीवन में हमेशा आगे ही बढ़ते चले जाएंगे। और हमेशा ध्यान रखना कि तंत्र मंत्र द्वारा जितना भी ज्ञान हो सका मैं आपको उतना देता रहूँगा। और आगे मैं आपके लिए लाऊंगा इन्हीं विषय के बारे में वीडियोस जो आपके जीने के लिए ऐसी ऐसी राह बताऊंगा मैं आपको जो आज तक किसी ने नहीं बताई है। और आपका ज़्यादा ना समय लेते हुए आपको आज का जो विषय है चॉकलेट द्वारा वशीकरण, आपको मैं इसकी पूरी जानकारी बता देता हूँ कि किस तरह से ये किया जाए और कब ये किया जाए। जो ये उपाय है इसका खास उपाय तो ये है कि शुभ मुहूर्त पे किया जाए तो बेहतर ही परिणाम मिलेगा, समय भी आपको ज़्यादा नहीं लगेगा उपाय करने में। तो देखिए इसका जो शुभ मुहूर्त है, जो खास दिन है, वो है सूर्य ग्रहण के दिन ये आप उपाय करना है आपको। और ये आपको सूर्य ग्रहण का जो भी समय है उस समय पे पूरा आपको इस मंत्र का जाप करना है। अगर आप सूर्य ग्रहण से किसी भी अलग दिन करना चाहें तो उसके लिए आपको शनिवार या मंगलवार वाले दिन ये शुरू करना है और ये सात दिन तक लगातार करना है। अगर आप सूर्य ग्रहण वाले दिन अगर ये उपाय करते हैं तो खाली आपको एक ही दिन में ये मंत्र का जाप करना है। और मंत्र का जाप आपको इस तरह से करना है कि अगर आप सूर्य ग्रहण वाले दिन अगर आप कर रहे हो तो खाली आपको एक दिन में ही सिद्ध कर लेना है ये मंत्र। और अगर आप अन्यथा किसी और दिन करने जा रहे हो तो इसका आपको सात दिन लगातार करना है, जिसके लिए आपको जो ये संख्या है वो रोज़ आपको 108 बार मंत्र का जाप करना है। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप चॉकलेट या मिठाई या फिर किसी भी तरह से और किसी अन्य सामान लेना चाहो तो आप वो भी ले सकते हो, जैसे कि लौंग, सुपारी, टॉफ़ी, पान इत्यादि। और सबसे बेहतर रहता है कि आप चॉकलेट से करेंगे तो आपको जल्दी ही परिणाम मिलेगा। तो मंत्र इस प्रकार है, बिल्कुल ध्यान से सुनना।
दुहाई बाबा हनुमान की दुहाई, मार्केट वाले की दुहाई, चौगन वाले की दुहाई, मुरादे खाने वाले की दुहाई, पांचों वीरों की दुहाई, शरियत बादशाह की दुहाई, ला इल्ला इल्ला मोहब्बत रसूलुल्लाह, दुहाई पवन की दुहाई, बावरी की, मीरा साहिबा की दुहाई, कालका माई की दुहाई, नगर कोट वाले की दुहाई, बाबा बालकनाथ की दुहाई, गुरु गोरखनाथ की दुहाई, अलखैया बाबा की दुहाई, मरघट वाले की दुहाई, भैरव काली की दुहाई, बंगाली बाबा की दुहाई, पहलवान की दुहाई। मंत्र आप बिल्कुल अच्छी तरह से सुनिएगा और अगर आपको कोई समस्या आती है मंत्र में तो डिस्क्रिप्शन में मंत्र दे देता हूँ या फिर आप मुझसे कांटेक्ट करके आप ये मंत्र ले सकते हैं। शुभ दिन वाले दिन आपको इस मंत्र को सिद्ध कर लेना है। सिद्ध करने के लिए मैंने आपको समय बता दिया है, या फिर सूर्य ग्रहण के दिन आपको एक दिन में मंत्र का जाप कर लेना है, या फिर अन्यथा किसी और दिन करते हो तो सात दिन आपको ये करना है। और किस तरह से किया जाए तो आप बिल्कुल अच्छी तरह से सुनिएगा। सबसे पहले आपको एक चॉकलेट या जो भी आप किसी को पर ये मंत्र सिद्ध कर रहे हो, समय आपका रात को ही रहेगा। आपको वो चीज़ ले लेनी है हाथ में और मंत्र का जाप करते रहिए और उसके ऊपर फूंक मारते रहिए। जैसे आपने एक मंत्र का जाप कर लिया है तो उसके ऊपर वो फूंक मार दीजिए और उस चीज़ को अपने मंदिर में या फिर कहीं ऐसे स्थान पे रखिए जहाँ पे वो किसी की नज़रों में ना आए और सबसे वो बचकर रहे। और किसी को भी बीच में खाने के लिए मत दीजिएगा। जैसे ही वो खाने पीने की चीज़ आपकी सिद्ध हो जाती है, जिसके ऊपर आपने ये मंत्र सिद्ध किया है, तो उसका कलर थोड़ा सा आपको चेंज लगेगा। और जैसे ही वो मंत्र सिद्ध हो जाए, जैसे आपने वो जो खाने पीने की चीज़ आपने सिद्ध करी है, वो जिसका भी आपको वशीकरण करना है उसको खाने के लिए दे दीजिए। जैसे ही वो उसको खा लेगा तो बिल्कुल वो आपके वश में हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा, किसी ऐसे इंसान पर ये वशीकरण मत करिएगा जिससे उसको नुकसान पहुँचे। और अपने फ़ायदे के लिए और कभी भी दूसरे के नुकसान के लिए कभी भी उपाय मत करिएगा। और मैं आशा करता हूँ आपको ये मंत्र के बारे में बिल्कुल अच्छी जानकारी मिली होगी और मैं आपके लिए ऐसे ही और उपाय लाता रहूँगा। अगर आप इस उपाय के बारे में कुछ पूछना चाहते हो या फिर किसी तरह की सलाह लेना चाहते हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको यहाँ पे जवाब दे दूँगा। या फिर आप मुझसे संपर्क करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सएप कर लीजिए, कॉल कर लीजिए। कॉल का जो टाइम है तीन से ग्यारह बजे के बीच में रहता है। हर तरह का सवाल की जानकारी मैं आपको दे दूँगा। और एक महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आप मुझसे संपर्क करते हो और फिर मैंने आपको वीडियो का लिंक भेजा है या मैंने आपको बताया है कि उस तरह से ये उपाय करें, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार जो भी मैं वीडियो आपको भेज दूं उसको अच्छी तरह से आप सुन लीजिए और फिर आपको कोई समस्या आती है तो आप मुझसे पूछ लीजिए। और अगली वीडियो मैं आपके लिए बहुत ही खास लाने वाला हूं, जिसमें मैं आपको एक मुसलमानी मंत्र बताऊंगा जिसके जाप से ही खाली आप वशीकरण कर सकते हो। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि तंत्र मंत्र यंत्र की या फिर किसी भी तरह की किसी को अगर कोई समस्या है या कोई जानकारी लेना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। अभी के लिए इतना ही। अब मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में जल्द ही। जय श्री कृष्णा। और ध्यान रखिए अपनों का और अपने फैमिली में सबका, और किसी के साथ कभी भी बुरा मत करिए और ना ही कभी बुरा होने दीजिए। जय श्री कृष्णा।